दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस YouTube चैनल में। आप देख रहे हैं J.H. Sir classes. दोस्तों इस video में हम बताएंगे आपको कि अगर आप बायो से बीएससी कर रहे हैं और इस बार अगर आपका थर्ड ईयर है तो थर्ड ईयर में कौन-कौन से subject पढ़ने हैं, यानी कि एक subject जो छोड़ना होता है थर्ड ईयर में वो कौन सा subject छोड़ना है और दो वो कौन से subject हैं जिनका कम्बिनेशन बहुत अच्छा है, और जो subject पढ़ना है उसमें कितने कितने paper हैं और एक paper कितने मार्क का है। यानी कि आपने देखा था कि सेकेंड ईयर में तीन subject मिल करके 600 का पूर्णांक बनाते थे, इस बार दो ही subject मिल करके 600 का पूर्णांक बना देंगे। तो ऐसा कौन सा परिवर्तन आया है वो सारी डिटेल मैं आपको इस video के अंदर दूंगा, तो बने रहिए video के लास्ट तक। आइए video शुरू करते हैं। तो आपने देखा था कि सेकेंड ईयर में जो तीन subject थे उसमें बॉटनी और जूलॉजी ये तो दोनों था ही, इसके अलावा एक subject चाहे केमिस्ट्री रही हो या केमिस्ट्री के अलावा कोई subject रहा हो जैसे जियोग्राफी है, होम साइंस है या साइकोलॉजी है, तो ऐसे तीन subject आप पढ़ रहे थे। अब इस बार आपको एक subject छोड़ना है, तो मेरी समझ से बॉटनी और जूलॉजी का जितना अच्छा कम्बिनेशन है उतना अच्छा कम्बिनेशन बॉटनी का ना तो केमिस्ट्री से है और ना ही जूलॉजी का केमिस्ट्री से है। लेकिन एक बात यहाँ पर यह भी देखना है कि आगे आपको किस subject से पढ़ाई जारी रखना है। मान लीजिए अगर आपको आगे थर्ड ईयर के बाद अगर केमिस्ट्री से एमएससी करना है तो अगर आपने थर्ड ईयर में केमिस्ट्री छोड़ दिया तो ऐसा संभव नहीं है कि आप फिर केमिस्ट्री से एमएससी कर सकेंगे, क्योंकि एमएससी आप उसी subject से कर सकेंगे जो आप थर्ड ईयर में लिए रहेंगे। तो कम्बिनेशन के साथ साथ एक बात आप यह भी सोच लीजिए कि आपको एमएससी किस subject से करना है। मान लीजिए अगर आपको केमिस्ट्री से ही एमएससी करना है तो 100% आप थर्ड ईयर में केमिस्ट्री ज़रूर लीजिए, अन्यथा फिर ऐसा नहीं हो पाएगा कि आप केमिस्ट्री से एमएससी कर सकेंगे। तो मान लीजिए अगर आपको केमिस्ट्री के अलावा जूलॉजी या बॉटनी से एमएससी करना है तो आप दो subject ले लिए। अब दो subject में कितने कितने paper हैं और उन paper के नाम क्या क्या है ये डिटेल सुनिए। तो चलिए आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि बॉटनी में कितने paper हैं। तो दोस्तों बिल्कुल सेकेंड ईयर की ही तरह से थर्ड ईयर में भी बॉटनी में तीन paper हैं। जैसे फर्स्ट ईयर में था, सेकेंड ईयर में था, उसी प्रकार से तीन paper इस बार भी बॉटनी में है, यानी कि paper में कुछ भी परिवर्तन नहीं हुए हैं। अब देखिए जो तीन paper हैं, paper फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, उनके नाम क्या-क्या हैं। पहले तो आप ये समझ लीजिए कि परिवर्तन क्या हुए हैं। देखिए परिवर्तन क्या हुए हैं, अभी अंक में क्या परिवर्तन है ये डिटेल में बताऊंगा। पहले आप देख लीजिए कि पूरा paper कितने मार्क का। सेकेंड ईयर में आपने देखा था कि एक paper 50 अंक के हुआ करते थे, यानी 50 50 50 150 हुआ करते थे। इस बार देखिए 75 75 75 225 नंबर के हैं। अब ये 50 से 75 कैसे हो गए, क्या प्रश्नों की संख्या बढ़ गई है या एक प्रश्न के जो मार्क होते थे वो बढ़ गए हैं, ये डिटेल मैं अभी आपको दे रहा हूँ। पहले आप पेपर के नाम सुन लीजिए। तो जो बॉटनी में तीन पेपर हैं उसमें जो पेपर फर्स्ट है उसका देखिए नाम क्या है, plant resource utilisation, palynology and biostatistics. तो इसमें आपको मुख्यतः तीन टॉपिक पढ़ने हैं। देखिए प्लांट रिसोर्स यूटिलाइजेशन, यह आपको पढ़ना है। प्लांट रिसोर्स का मतलब पौध स्रोत, यानी किस प्रकार के पौधे कहाँ पर उगे और फिर किस तरह से पूरी दुनिया में फैल गए। और यूटिलाइजेशन यानी कि उसकी उपयोगिता क्या है, किस प्रकार से हम उसका उपयोग करते हैं। इसके बाद देखिए है दूसरा टॉपिक पैलिनोलॉजी, इसमें आपको पढ़ना है पॉलन ग्रेन, परागकण का नाम आप सुने होंगे, सेकेंड ईयर में इसके बारे में आप डिटेल से पढ़े हैं। तो उस परागकण की मॉर्फोलॉजी क्या है, कैसी एक्टिविटी है, कितने तरह के परागकण होते हैं, ये सारी डिटेल आपको पैलिनोलॉजी में पढ़ना है। और फिर इसके बाद है बायोस्टैटिस्टिक्स, यानी कि यह मैथमेटिकल टॉपिक है, आपने इसे हाई स्कूल में भी पढ़ा होगा, जिसे जैव सांख्यिकी कहते हैं। तो बहुत अच्छा पेपर है, बहुत आसान है पेपर फर्स्ट। इसके बाद फिर देखिए पेपर सेकंड क्या है। तो पेपर सेकंड है molecular biology and biotechnology. Molecular biology क्या है, यानी कि जो हमारी बॉडी में पाए जाने वाले माइक्रो मॉलिक्यूल हैं, जैसे प्रोटीन है, न्यूक्लिक एसिड है, एंजाइम है। न्यूक्लिक एसिड का मतलब डीएनए, आरएनए, इन सब के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है। और इसके बाद फिर है बायोटेक्नोलॉजी, यानी कि जैव तकनीकी। जैव तकनीकी क्या है ये भी आप जानते होंगे, बारहवीं में आप इसे पढ़े हैं, यानी कि इंटर में आप इसे पढ़े हैं। जैव तकनीकी, इसका मतलब यह है कि बायोलॉजिकल टेक्निक से आप किसी अच्छे किस्म के पौधे का निर्माण कैसे करेंगे, ये सारी डिटेल आपको इस पेपर में मिलेगा। फिर इसके बाद देखिए है पेपर थर्ड। अब पेपर थर्ड में आपको क्या पढ़ना है, Environmet बॉटनी और फिर क्या है प्लांट पैथोलॉजी। Environmet बॉटनी क्या है, यानी कि किस प्रकार के पौधे किस जगह पर आसानी से ग्रो कर सकेंगे, यानी कि पौधों का Environmet से क्या रिलेशन है, ये Environmet बॉटनी। और फिर इसके बाद है प्लांट पैथोलॉजी। प्लांट पैथोलॉजी में आप पढ़ेंगे पौधों पर पाई जाने वाली जो विभिन्न प्रकार की बीमारियां हैं, वायरस से, बैक्टीरिया से, फंगस से, ये विभिन्न प्रकार की जो बीमारियां हैं ये आपको प्लांट पैथोलॉजी में पढ़ना पड़ता है। तो ये बात रही बॉटनी की। बॉटनी में जो तीन पेपर हैं उसकी, तो तीनों पेपर में क्या-क्या पढ़ना है ये मैंने आपको बता दिया। चलिए आइए अब आपको हम बताते हैं कि बॉटनी के अलावा अब जूलॉजी में क्या-क्या पढ़ना है। तो देखिए बॉटनी की तरह से जूलॉजी में भी तीन पेपर हैं, यानी कि जैसे आपने जूलॉजी में सेकेंड ईयर में तीन पेपर पढ़ा था उसी प्रकार से थर्ड ईयर में भी तीन पेपर हैं। आइए देखिए पेपर के नाम क्या क्या हैं। तो पेपर फर्स्ट जो है उसका नाम देखिए क्या है, applied and economic zoology. Applied zoology क्या है, इसमें आपको कुछ एनिमल्स दिए गए हैं, उनका उनकी स्ट्रक्चर क्या है, उनका डेवलपमेंट कैसे होता है, उनकी फिजियोलॉजी क्या है, उनका क्लासिफिकेशन क्या है, ये सारी डिटेल आपको पढ़ना है अप्लाइड जूलॉजी में। अब दूसरा टॉपिक देखिए इसमें क्या है, इकोनॉमिक जूलॉजी। इसमें आपको विभिन्न प्रकार के कल्चर पढ़ना है, जैसे पीसी कल्चर है, मछली पालन, या पोल्ट्री है, मुर्गा पालन, या सेरीकल्चर है, रेशम कीट पालन, इस तरह से और कई कल्चर हैं जो आपको पढ़ना है। तो देख लीजिए पेपर फर्स्ट में क्या है, अप्लाइड एंड इकोनॉमिक जूलॉजी, ये पेपर फर्स्ट था। अब देखिए पेपर सेकंड में क्या पढ़ना है। तो पेपर सेकंड में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, कई टॉपिक आपको पढ़ने हैं, कठिन नहीं है। देखिए पहला क्या है, बायोटेक्नोलॉजी, जैव तकनीकी, जो अभी देखिए यहाँ पर भी आया था, बॉटनी में भी पढ़ना है। तो मैंने कहा ना कि जूलॉजी और बॉटनी का मैक्सिमम सिलेबस भी मिलता जुलता है, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन इस प्रकार भी बहुत अच्छा है। तो देखिए वही टॉपिक आपको बायोटेक्नोलॉजी वही बॉटनी में भी पढ़ना है और फिर देखिए यहाँ पर जूलॉजी में भी पढ़ना है, यानी कि बेसिक पूरी तरह से सेम है दोनों टॉपिक। और फिर देखिए इम्यूनोलॉजी, सेकेंड पेपर में आपको इम्यूनोलॉजी भी पढ़ना है, यानी कि प्रतिरक्षा तंत्र। इसके बाद फिर क्या पढ़ना है, बायोलॉजिकल टूल्स एंड टेक्निक्स। कुछ बायोलॉजिकल टूल्स हैं जैसे क्रोमेटोग्राफी है, माइक्रोटोमी है, या फिर माइक्रोस्कोप है, ये कुछ बायोलॉजिकल टूल्स हैं और उनकी क्या टेक्निक्स है, ये दोनों टॉपिक आपको पढ़ना है। इसके बाद देखिए क्या है, बायोस्टैटिस्टिक्स, यानी कि जैव सांख्यिकी। अभी आपने देखा था इसे बॉटनी में भी, देखिए यहाँ पर बायोस्टैटिक्स है और यहाँ पर भी बायोस्टैटिक्स है, ये दो टॉपिक फिर देखिए सेम बिल्कुल है। तो अच्छा कॉम्बिनेशन है ना जूलॉजी बॉटनी का। अब देखिए पेपर थर्ड में आपको क्या पढ़ना है, Ecology, माइक्रोबायोलॉजी। देखिए Ecology यानी कि पारिस्थितिकी, ये पढ़ना है। पारिस्थितिकी की लगभग सभी वीडियो इस चैनल पर उपलब्ध हैं, आप जाकर के प्लेलिस्ट में वहां से अभी से पढ़ सकते हैं। अब देखिए दूसरा जो टॉपिक है इसमें थर्ड पेपर में वो है माइक्रोबायोलॉजी। इसमें सूक्ष्म जीवों के बारे में पढ़ना है, जैसे वायरस है, बैक्टीरिया है, कुछ फंगस हैं, तो इसके बारे में आपको पढ़ना है माइक्रोबायोलॉजी। अब फिर इसके बाद देखिए क्या है, एनिमल बिहेवियर। एनिमल बिहेवियर के बारे में आपको पढ़ना है, यानी कि एनिमल के क्या बिहेवियर होते हैं, एक एनिमल का दूसरे एनिमल के साथ क्या रिएक्शन है, या फिर एनिमल का एनवायरनमेंट के साथ क्या रिएक्शन है। ये बहुत अच्छा टॉपिक है, ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा एनिमल बिहेवियर। फिर इसके बाद देखिए है पॉल्यूशन एंड टॉक्सिकोलॉजी। पॉल्यूशन प्रदूषण क्या है, इसे आप बहुत पहले से पढ़े हैं, बिल्कुल आसान है, तो इसके बारे में आपको बताएंगे। और फिर इसके बाद क्या है, टॉक्सिकोलॉजी यानी विष विज्ञान के बारे में पढ़ना है, कौन सा टॉक्सिक पदार्थ कितना घातक है और कितने समय तक घातक रहने से वो हानि पहुंचा सकता है, ये सारी डिटेल आपको टॉक्सिकोलॉजी में पढ़ना पड़ेगा। तो ये है जूलॉजी और बॉटनी का सिलेबस। बाकी अगर जूलॉजी बॉटनी के अलावा आप केमिस्ट्री लेना चाहते हैं, यानी कि एक सब्जेक्ट इधर से छोड़ना चाहते हैं, चाहे बॉटनी छोड़िए चाहे जूलॉजी छोड़िए, अगर आप केमिस्ट्री लेना चाहते हैं तो उसी तरह से जैसे सेकेंड ईयर में था उसी तरह से यहाँ पर भी तीन पेपर हैं, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और फिजिकल केमिस्ट्री। तो ये सिलेबस क्या था और पेपर कितने थे, एक पेपर कितने मार्क के थे, ये तो आप समझ गए। अब आपने उस बार देखा था कि एक पेपर 50 नंबर के थे और इस बार एक पेपर 75 नंबर के थे, तो क्या ऐसा परिवर्तन आया है जो एक पेपर 75 नंबर का हो गया? तो वो परिवर्तन के लिए देखिए मैं यहाँ पर एक सूची बनाया हूँ, यहाँ पर आप देख लीजिए। देखिए क्या है, एक ये टेबल है, यहाँ पर देखिए जब आप सेकेंड ईयर में थे, यहाँ पर देखिए इधर मैं सेकेंड ईयर का यहाँ बताऊंगा यहाँ, और ये देखिए क्या है थर्ड ईयर का। तो सेकेंड ईयर में जो सबसे छोटे छोटे क्वेश्चन आते थे, शुरू के 10 क्वेश्चन वो एक एक नंबर के हुआ करते थे, यानी कि 10 नंबर। और फिर जो सेक्शन बी में 5 क्वेश्चन आते थे 5-5 नंबर के, अर्थात 25 नंबर। और फिर सेक्शन सी में आपको 2 क्वेश्चन करना रहता था साढ़े सात साढ़े सात नंबर के, तो 15 नंबर हुआ करते थे, यानी टोटल मिलाकर कितने हुए 50 नंबर के। अब यहाँ पर परिवर्तन क्या हुआ है, जो देखिए यहाँ पर 10 क्वेश्चन था, यहाँ पर भी 10 क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर एक एक नंबर के हुआ करते थे और यहाँ पर 1.5 नंबर के हैं, तो यहाँ पर 10 की जगह कितना हो गया, 15 हो गया। और फिर यहाँ पर 5 क्वेश्चन, तो यहाँ पर भी 5 क्वेश्चन है, लेकिन अंतर क्या हुआ कि यहाँ पर पांचों क्वेश्चन 5-5 नंबर के होते थे और यहाँ पर 8-8 नंबर के हुए, तो इस प्रकार यहाँ 25 हो रहे थे, यहाँ पर कितने हो गए 40। और फिर देखिए लास्ट में जो 2 क्वेश्चन करना रहता था सेक्शन सी में, वो यहाँ पर साढ़े सात साढ़े सात नंबर के थे दोनों क्वेश्चन, और यहाँ पर 10-10 नंबर के हैं, तो यहाँ पर 15 होते थे सेकेंड ईयर में और यहाँ पर 20 हो गए। तो इस प्रकार से यहाँ पर टोटल एक पेपर 50 नंबर का होता था सेकेंड ईयर में, और थर्ड ईयर में टोटल एक पेपर के मार्क 75 हो गए। तो आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार का परिवर्तन हुआ है कि 50 नंबर से इस बार कितना हो गया, 75 नंबर का। तो इस प्रकार से ये पूरा डिटेल है थर्ड ईयर का कि आपको क्या-क्या करना है। तो मेरी समझ से आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा और आप पूरी तरह से क्लियर हो गए होंगे कि थर्ड ईयर में क्या-क्या करना है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you very much.